अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपको वेलकम करता हूं MGT 510 total quality management की इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे important MCQs and subjective questions. इस वीडियो में आपको मिलेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि final term के लिए इंपॉर्टेंट हैं। हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि दूसरे सब्जेक्ट्स की जब मैं इंपॉर्टेंट MCQs और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो बनाऊंगा तो वो आपको मिल जाएगी, जिनको प्रिपेयर करके अगर आप किसी वजह से लेक्चर नहीं ले पाएँ तो उनको प्रिपेयर करके आप शॉर्ट टाइम के अंदर अपने पेपर्स के अच्छी तैयारी कर सकते हैं और इंशाल्लाह आपकी CGPA एक अच्छी बन जाएगी। तो आइए आज के अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए एक फ़ाइल बना ली है, total quality management important subjective question and MCQs। इसके अंदर जो है तमाम लेक्चर्स, Lecture No 19 से लेके लेक्चर नंबर 45 तक तमाम क्वेश्चंस जो हैं जो कि इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं और इंपॉर्टेंट MCQs हैं जो कि पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, वो मैंने यहाँ पे बना दी हैं। और इन वीडियोस के अंदर मैं आपको समझा भी दूंगा कि उनमें क्या सवाल पूछा जा रहा है और MCQs क्या हैं और क्यों ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन के लिए। और एक तरीके से ये जो सब्जेक्टिव और MCQs होंगे, अगर आप इस वीडियो को ही देख लेते हैं तो आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। आपको सिर्फ लेक्चर्स रीड करने होंगे और जब आप लेक्चर रीड कर रहे होंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि किस जवाब का आंसर इस लेक्चर में कहाँ पर आ रहा है और कहाँ पे नहीं आ रहा है। और दूसरा, आप अगर इन लेक्चर्स की शॉर्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के अंदर VU Expert Teaching जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसके अंदर जो है तमाम short lectures और दूसरे सब्जेक्टिव और जो कोर्सेज के लेक्चर्स हैं उनकी जो short lectures हैं वो सारे वहाँ पे बने हुए हैं और वो notes किस तरीके से ले सकते हैं। WhatsApp Group भी हमारा बना हुआ है जिसको ज्वाइन करके आप एडमिन को मैसेज करके ये notes वगैरह जो है हासिल कर सकते हैं। अगर ये फाइल्स आपको चाहिए या आप अपने कोर्स से रिलेटेड जो गेस्ट पेपर्स हैं वो आप बनाना चाहते हैं, past papers की इसलिए इतनी कोई अहमियत नहीं है कि वो अगर आपको मिलते हैं तो 10 साल पुराने और 15 साल पुराने हैं। और VU क्या करता है, हमेशा अपने क्विज बैंक के अंदर नए क्वेश्चन ऐड कर देता रहता है, नए MCQs ऐड करता रहता है। तो उससे क्या होता है कि आपको जो है वो मसला आ रहा होता है, पास पेपर से इतना पेपर आ नहीं रहा होता। और ये जो मैनेजमेंट के ज़्यादातर कोर्सेज जो हैं, मैं जो कोर्सेज अपने लेक्चर्स अपनी यूट्यूब के ऊपर जो मैं लेक्चर्स अपलोड कर रहा होता हूँ वो ज़्यादातर मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स के रिलेटेड है। मैनेजमेंट में स्पेशलाइजेशन अगर कुछ लोग BS business administration कर रहे हैं या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह कर रहे हैं या इवन कंप्यूटर साइंस भी कर रहे हैं तो उनके बहुत से कोर्सेज जो हैं वो मैनेजमेंट के आ जाते हैं। और ज़्यादातर स्टूडेंट्स का यही मसला होता है कि मैनेजमेंट के कोर्सेज जो हैं वो पास नहीं हो रहे, उनमें उनका एफ ग्रेड आ रहा होता है या तो बहुत ज़्यादा कम नंबर्स आ रहे होते हैं जो कि उनकी CGPA ओवरऑल बहुत ज़्यादा बुरी तरह इफेक्ट कर रहे होते हैं। तो उसमें ये क्या होता है कि ये सारे कॉन्सेप्चुअल पेपर होते हैं और आप उस तरीके से तैयारी नहीं कर पाते क्योंकि ऑनलाइन है, लेक्चर्स बहुत ज़्यादा पुराने हैं, लेक्चर समझ नहीं आते, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते, जिस वजह से आपके जो है पेपर्स क्लियर नहीं हो पा रहे होते हैं। तो ये कोशिश की है हमने कि आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है, इंपॉर्टेंट MCQs और सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए जाएँ, समझाएं जाएँ। उससे क्या होगा कि आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि पेपर किस टाइप का आता है और पेपर में किस किस्म के सवालात पूछे जाते हैं। अगर ये फाइल आप हमसे लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक मौजूद है, उस पर क्लिक करें, WhatsApp Group को ज्वाइन करें, एडमिन को मैसेज करें, इंशाल्लाह आप ये फाइल वहाँ से हासिल कर सकते हैं।
लेक्चर नंबर 19 की हम बात कर लेते हैं, पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर explain the key component of total quality management as articulated by Kaoru Ishikawa, how does it different from traditional approach to quality. इसमें पूछा गया कि की कंपोनेंट आपने बताने हैं टोटल क्वालिटी व्यू के जो कैरो इशिकावा ने बताए हैं उनकी अप्रोच के मुताबिक, और आपने ये भी बताना है कि ट्रेडिशनल अप्रोच टू क्वालिटी किस तरीके से डिफरेंट है। अच्छा, अब आपके पास अगर तीन मार्क्स का सवाल आता है और की कंपोनेंट पूछे हैं तो आपने अगर तीन पॉइंट बता दिए वो काफ़ी हैं। अब यहाँ पे देखें एक और सवाल भी दिया हुआ है। अब ये सवाल इस वजह से मैंने दो सवाल कर दिए, ऐसा होगा नहीं कि आपके पास डबल सवाल आए। मेरी कोशिश ये है कि आपको हर एस्पेक्ट से सवाल दे दिया जाए ताकि आप उसको अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकें कि ये ट्रेडिशनल अप्रोच से जो ट्रेडिशनल अप्रोच है टोटल क्वालिटी की उससे डिफरेंट कैसे है। अगर आप ये पढ़ लेंगे, इसकी तैयारी कर लेंगे तो ये क्वेश्चन आपका ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा, या आपको अगर ये आता होगा तो ये भी ऑब्वियसली आपको आता होगा। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन हमारा है discuss the significance of Imai emphasis on the quality of people in the context of Kaizen strategy. Kaizen strategy के अंदर इमाई की जो इमाई की जो अप्रोचेज है वो आपने बताना है, और ये भी बताना है how does building quality into people contribute to overall organisation equality. अगर आप क्वालिटी को अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपनाते हैं तो और पीपल को कंट्रीब्यूट करते हैं तो पीपल किस तरीके से जो आपके एम्प्लॉयज हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल क्वालिटी के अंदर। क्वेश्चन नंबर थ्री है explore the future trend in quality management according to Armand Friedman. How do demanding global customer, shifting customer expectation and opposite economic pressure shape the landscape of quality management. आपने फ्यूचर ट्रेंड बताने हैं क्वालिटी मैनेजमेंट के आर्मेंड फ्रीगमैन के बारे में कि उन्होंने क्या बताए थे, डिमांड ग्लोबल कस्टमर की डिमांड्स के बारे में बताना है, कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को कैसे शिफ्ट करते हैं और इकोनॉमिक प्रेशर किस तरीके से हेल्प करता है लैंडस्केप ऑफ क्वालिटी मैनेजमेंट के अंदर। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट के कमेंट मेरे पास आते हैं कि सर एक तीन नंबर का सवाल है इतने ज़्यादा दे दिए, तो भाई ये एक अलग सवाल है, ये एक अलग सवाल है, तो आप दोनों प्रिपेयर कर लो। ठीक है, तो जिसमें से भी आ गया, आप इस बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि हर एस्पेक्ट से इस लेक्चर को कवर किया जाए, हर तरीके से देखा जाए और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको बता दिए जाएं, ताकि अगर आप ये पाँच दस सवाल प्रिपेयर कर लेते हैं या सिर्फ इनके आंसर ही पढ़ लेते हैं या सिर्फ इनको गूगल कर लेते हैं तो आप अगर इसका कॉन्सेप्ट समझ गए तो आप इजीली अपना पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं। Compare and contrast in Malcolm Baldrige National Quality Award and the Deming Prize in terms of objective criteria and impact on organizational excellence. यानी कि जो Malcolm Baldrige national quality award है और डेमिंग प्राइज है उसके ऑब्जेक्टिव आपने बताने हैं, क्राइटेरिया बताना है और उसका इंपैक्ट क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन एक्सीलेंस के अंदर ये बताना है। Elaborate on the role of ISO 9001 standardizing the system approach to quality management. आपने रोल बताना है आईएसओ 9001 का कि ये स्टैंडर्ड्स जो हैं वो किस तरीके से सिस्टमेटिक अप्रोच प्रोवाइड करते हैं क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए। Trace its evolution and alignment with total quality management principle, और किस तरीके से आईएसओ 9000 के स्टैंडर्ड जो है वो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट प्रिंसिपल के साथ रिलेट करते हैं वो आपने यहाँ पे बताना है।
Define the concept of big Q and little q in total quality, provide example to illustrate difference between the two. Big Q और लिटिल क्यू की डेफिनेशन बतानी है और उनकी एग्जांपल बतानी है कि वो किस तरीके से डिफरेंस है। Examine the impact of global market pressure on organization to improve quality while reducing prices. How can companies effectively navigate these opposite economic pressure? आपने बताना है कि ग्लोबल मार्केट पे क्या इंपैक्ट हो रहा है और प्रेशर क्या आता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब वो क्वालिटी को ठीक करने जाते हैं और रिड्यूस प्राइस को रिड्यूस करते हैं, और कंपनी किस तरीके से नेविगेट करते हैं इकोनॉमिक प्रेशर को। Discuss the role of people in management in the context of new approaches to management, यानी कि जो लोग हैं मैनेजमेंट के अंदर उनका कॉन्टेक्ट आपने बताना है मुख्तलिफ अप्रोचेस से मैनेजमेंट की। How do successful companies in the global market manage budget and lead people, यानी कि सक्सेसफुल कंपनीज जो हैं वो ग्लोबल मार्केट के अंदर किस तरीके से बजट को मैनेज करती हैं और अपने लोगों को साथ लेके चलती हैं। Evaluate the European Quality Award and its criteria. European Quality Award जो है उसको बताना है, उसका क्राइटेरिया बताना है। Highlight the categories, assess the relationship between enablers and result in the evaluation process. आपने उसका रिलेशनशिप बताना है इनेबलर्स के साथ और रिजल्ट बता, एवोल्यूशन और रिजल्ट प्रोसेस आपने बताना है। Explain the significance of the Canadian award for business excellence its quality criteria. How do these criteria stimulate quality driven innovation Canadian enterprises. आपने बताना है कि कैनेडियन अवार्ड जो है बिजनेस एक्सीलेंस उसका क्वालिटी क्राइटेरिया क्या है और ये क्राइटेरिया किस तरीके से क्वालिटी ड्रिवन इनोवेशन के साथ और कैनेडियन इंटरप्राइजेस को हेल्प करता है। तो ये 10 इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने देखे लेक्चर नंबर 19 के। अब हम इसके इंपॉर्टेंट MCQs देखेंगे। अब यहाँ पर ये चीज़ भी आप देख सकते हैं, पेपर अटेम्प्ट जब आप करने जाएं तो देखें ज़्यादातर MCQs आते हैं, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि वो बोलते हैं कि MCQs जो हैं वो हम इजीली कर सकते हैं, हम पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की तरफ चले जाते हैं, MCQs पे तो हम जल्दी से पढ़ के क्लिक करके टिक मार्क ही तो करना है, जल्दी जल्दी टिक मार्क कर लेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। ये अप्रोच गलत है। अगर मैं आपको मशवरा दूं, अगर आप मेरी अप्रोच से पेपर करें या मैं पेपर अटेम्प्ट कर रहा होता तो मेरी अप्रोच ये होगी, मैं बिल्कुल ईजिली रिलैक्स होकर अगर 30 MCQs हैं या 40 MCQs हैं, मैं पूरा टाइम उनको दूंगा, 40 मिनट ही दूंगा, एक के ऊपर एक मिनट। कुछ MCQs आपको आते होंगे वो आप 10 सेकंड में कर लेंगे, कुछ MCQs आपको नहीं आते होंगे 1.5 मिनट रखेंगे। आपने टारगेट ये रखना है कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को आपने देखना भी नहीं है। सबसे पहले आपने MCQs को अटेम्प्ट करना शुरू करना है और आपने ये कोशिश करनी है कि 40 मिनट, अगर 40 MCQs हैं तो वो 40 मिनट के अंदर हो जाएं। अब आप MCQs करते जाएंगे, उसके बाद क्या फ़ायदा होगा, अब देखें what does Kaoru Ishikawa emphasize in his broad intention of quality, interpretation of quality. अब ऊपर क्या पूछा गया था हमसे कि इशिकावा के जो है वो की कंपोनेंट क्वालिटी के बताएं। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपके अगर इसका सही आंसर है कंफॉर्मेंस टू स्पेसिफाइड स्टैंडर्ड, ठीक है। अब अगर ये दो तीन चीजें जो हैं ये इसका सही आंसर नहीं भी हैं तो इशिकावा ने क्वालिटी ही इंप्रूव की होगी ना। तो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स आप कर दें कि उसने प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी बताई, पीपल्स में कंट्रीब्यूट किया, प्रोसेसेस को इनोवेट किया, उसने नैरो व्यू दिखाया क्वालिटी के अंदर के क्वालिटी को नैरो करके आप देखें तो क्या कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि 3-4 पॉइंट्स कुछ ना कुछ लिखने को आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो उसको देख के आप लिख सकते हैं। खैर।
आई थिंक सो कि ये ट्रिक आपकी हेल्प करेगी। What does Kaoru Ishikawa emphasize in his broad interpretation of quality conformance to specified standard? ये इसका इसका जो राइट आंसर है वो है quality of people, processes and more, यानी कि जो सी ऑप्शन है वो इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू है according to Imai what is the starting point of building quality in an organisation? तो इसका आंसर है quality of people. Which pioneer explain trend shaping the future of quality management in an article for Quality Digest? यानी कि अपने आर्टिकल, एक आर्टिकल छपा था क्वालिटी डाइजेस्ट के अंदर जिसमें फ्यूचर की ट्रेंड जो है वो एक्सप्लेन की गई थी क्वालिटी की, तो वो किसने की थी? कैरो इशिकावा, तो आ गया एरमेंट फ्रेगमेंट। तो आपको यहाँ पे समझ में आता है कि फ्यूचर से रिलेटेड जो चीज़ें आ रही हैं, अगर कि फ्यूचर से रिलेटेड के फ्यूचर के बारे में ट्रेंड्स कितने बताए थे, ये चीज़ें कितने बताई थी, तो आर्मेंट फ्रेगमेंट ने बताई थी। What is the primary focus of Deming Prize? Deming Prize का प्राइमरी फोकस क्या है? Statistical quality control and achievement. What does the European Quality Award place greater emphasis on compare to the Baldrige Award criteria? तो ये है इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी। उसके बाद है which organisation administrate the Australian Business Excellence Award? तो यहाँ पर इसका आंसर है Australian Quality Award Foundation. What is the primary purpose of ISO 9001? ISO 9000 का प्राइमरी पर्पस क्या है? Standardize the systematic approach to quality management. अच्छा, यहाँ पे देखें एक चीज हो सकती है, बल्कि हम पहले पूरे 10 एमसीक्यूज देते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ। What does BQ refer in the context of total quality? BQ क्या रेफर करता है कॉन्टेक्स्ट ऑफ क्वालिटी के अंदर? Quality of people, process and environment को रेफर करता है। Which award criteria include category such as leadership, customer focus and process optimization? कौन सा अवार्ड है जिसके क्राइटेरिया के अंदर इंक्लूड होती हैं कैटेगरीज जैसे कि लीडरशिप हो गई, कस्टमर फोकस और प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन हो गया? तो ये है Malcolm Baldrige National Quality Award. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10, MCQs नंबर 10 है और ये लास्ट होगा हमारा। इसके बाद हम लेक्चर नंबर 20 को डिस्कस करेंगे। What did the 2000 version of ISO 9000 introduce as firm requirement? यहाँ पे क्या है? कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट। अच्छा, यहाँ पे आप एक चीज देख सकते हैं कि एमसीक्यूज के अंदर देखें कि कौन सा टॉपिक डिस्कस हो रहा है, आईएसओ 9001, ये आपने लिख लेना है। उसके बाद कौन सा अवार्ड डिस्कस हो रहा है, वेलकम, ये वाला अवार्ड डिस्कस हो रहा है, ये आपने टॉपिक लिख लिया। दो टॉपिक हो गए आपके पास। तीसरा क्या है, बिग क्यू, ये आपके पास तीन टॉपिक हो गए। उसके बाद आईएसओ 9000, ये तो आपने लिख लिया है। उसके बाद है कौन सा, ऑस्ट्रेलियन बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड, तो ये चौथा टॉपिक हो गया आपके पास। उसके बाद पांचवा टॉपिक कौन सा है, यूरोपियन क्वालिटी अवार्ड, तो पांच टॉपिक हो गए। छठा टॉपिक कौन सा है, डेमिंग प्राइज। अभी तक आपके पास छह टॉपिक हो गए। और सातवां क्या है, सातवां आपके पास क्वेश्चन आया एरमेंट फ्रिगमैन, ठीक है, ये आपने लिख लिया। या आप यहाँ से ले सकते हैं कि future of quality management, trend shaping future of quality management, ये आप ले सकते हैं। उसके बाद आप इमाई का नाम ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप केरो इशिकावा ले सकते हैं। तो आपने 10 एमसीक्यूज देखे, इसके अंदर आपके पास 6 से 7 मेन टॉपिक निकल गया है। अब आपने क्या करना है कि अगर आपके पास टाइम नहीं है, तैयारी आप बिल्कुल नहीं कर सकते, तो आपने क्या करना है, मैं ये नहीं कहता कि आप मेरे लेक्चर लें, मेरे व्यूज़ आएँ, सारी चीज़ें आएँ। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि स्टूडेंट जब आके इन वीडियोस को देखें, उनकी हेल्प हो जाए, उनकी सीजीपीए इंप्रूव हो जाए, उनकी एजुकेशन के अंदर कुछ मेरा कंट्रीब्यूशन हो जाए, तो वो मेरे लिए दिल से दुआ कर लें। यही चीज़ मुझे चाहिए, ये मेरे लिए काफ़ी है।
ठीक है, तो अब आपके पास छः सात टॉपिक आ गए, आपने क्या करना है, I S O 9001 आपने यूट्यूब के सर्च बार में सीधा सीधा लिखा I S O 9001 give a simple intro of this topic in Urdu, ये आप लिख दें। वहां पे जो सबसे छोटी वीडियो आ जाए 2 मिनट 3 मिनट की, वो वीडियो देख लें। उसके बाद दूसरी, ऐसे 5-7 टॉपिक के ऊपर अगर आप वीडियो देखेंगे तो आधे घंटे का कंटेंट आपके ऊपर होगा, उसको आप देख लें, उसके आपके जहन में बैठ जाएगा और जाके आप पेपर देते हैं। लेक्चर अगर आप ऐसा कर लेंगे तो लेक्चर नंबर 19 से कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप कुछ ना कुछ लिख देंगे। यूनिवर्सिटी लेवल पे रट्टे मारने नहीं होते हैं, बुकों को रटना नहीं होता, आपने कॉन्सेप्ट समझना होता है और जाके अपने अल्फाज में आपने लिखना होता है। ये अप्रोच देख लें, ये MCQs की वीडियोस हैं ये देख लें, short lectures मैंने बनाए हुए वो देख लें। अगर आपके पास सबसे बेस्ट अप्रोच तो ये है कि virtual university के जो ऑफिशियल लेक्चर हैं वो आप देखें, सेमेस्टर के शुरू में देखना शुरू करें और एंड तक देखें। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो short lectures देख लें मेरे चैनल पे, वो नहीं देख सकते तो ये MCQs वाले लेक्चर देख लें, ये भी नहीं देख सकते तो ये टॉपिक्स की जो अप्रोच बताई है उसको सर्च कर लें। तो आइए हम अपने लेक्चर की तरफ वापसी आते हैं। अब हम देखते हैं लेसन नंबर 20 के subjective question. Explain the role of marketing function determining product और services feature and how it contribute to organisational excellence. क्या आपने मार्केटिंग फंक्शन और प्रोडक्ट और सर्विसेज की फीचर्स बतानी है और ये बताना है किस तरीके से कंट्रीब्यूट करते हैं ऑर्गेनाइजेशन एक्सलेंस के अंदर। इसके बाद आपने बताना है सिग्निफिकेंस ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन कस्टमर और सप्लायर के दरमियान और ये किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन एक्सलेंस अचीव कर सकते हैं। आपने की करेक्टरिस्टिक बतानी है मार्केटिंग की और कंसीडर करना है प्रोडक्ट और सर्विसेज कस्टमर की नज़र में कैसे होने चाहिए। एलिबरेट करना है आपने 7 कैटेगरीज को, मैल्कम बिलगिरिज नेशनल क्वालिटी अवार्ड के क्राइटेरिया को। आपने फीडबैक सिस्टम बनाना है establishing marketing continuous monitoring customer information reaction के ऊपर। Explain the philosophy of Deming, Juran and Crosby की आपने फिलोसफीज जो है उनको एक्सप्लेन करना है, उनके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स बताना है टोटल क्वालिटी इन ऑर्गेनाइजेशन के उसमें। Describe the role of marketing function ensuring continuous improvement at every पर transformation process within the organisation. आपने जो है वो रोल बताना है मार्केटिंग फंक्शन का कि वो किस तरीके से इंश्योर करता है कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट के हर प्रोसेस में ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। उसके बाद आपने बताना है discuss the benefit of having all parts of organisation work properly together to consequence of error multiply within the different area. आपने बताना है कि किस तरीके से बेनिफिट होता है कि अब आप ऑर्गेनाइजेशन के तमाम पार्ट जो हैं वो अच्छी तरीके से काम कर रहे होते हैं और किस तरीके से एरर्स को कम करते हैं डिफरेंट एरियाज के अंदर। उसके बाद आपने बताना how does the marketing function contribute to eradicating the view of customer as demanding nuisance idiot within the organisation. आपने ये बताना है कि मार्केटिंग फंक्शन किस तरीके से कंट्रीब्यूट करता है कस्टमर के अंदर डिमांडिंग फैक्टर्स के अंदर। उसके बाद बताना है evaluate the impact of poor communication the supply chain between organisation overall organisation performance. आपने ये बताना है कि अगर पुअर कंपनी पुअर कम्युनिकेशन होता है तो वो किस तरीके से सप्लाई चेन को और ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट करता है और किस तरीके से वो ऑर्गेनाइजेशन की ओवरऑल परफॉर्मेंस को इफेक्ट कर रहा होता है।
उसके बाद लेक्चर नंबर 20 के MCQs हैं। पहला MCQs है what is the primary focus of Malcolm Baldrige annual award. कि Malcolm Baldrige national quality award का प्राइमरी फोकस क्या होता है? तो इसका आंसर है promoting high performance management practices. उसके बाद अगला क्वेश्चन है which category of the Malcolm Baldrige award examine organisation information management and performance measurement system. ये वो कौन सी कैटेगरी है बेलग्री अवार्ड क्राइटेरिया की जो कि ऑर्गेनाइजेशन की इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम को भी देखती है और परफॉर्मेंस मेजरमेंट सिस्टम को भी देखती है? तो इसका आंसर है सी, इंफॉर्मेशन एंड एनालिसिस। उसके बाद क्वेश्चन है according to the lesson what is what is crucial for total quality और टोटल ऑर्गेनाइजेशन एक्सीलेंस। कि लेसन्स के मुताबिक ये जो लेक्चर हमारा लेक्चर नंबर 20 के मुताबिक क्या चीज़ क्रूशल है टोटल ऑर्गेनाइजेशन एक्सीलेंस के उसमें, तो ये है proper functioning for all part के तमाम पार्ट्स अगर सही से काम कर रहे होंगे तो ऑर्गेनाइजेशन एक्सीलेंस इजीली अचीव हो जाएगी। What is ISO 9000 2000 primary focus on? ISO 9000 2000 का प्राइमरी फोकस किस चीज़ पे होता है? तो इसका आंसर है B, management involvement in quality. Management की इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए क्वालिटी के अंदर, ये ISO 9000 2000 का फोकस है। What does the term total quality means is defined in the lesson? Total quality का क्या मतलब है इस लेसन के मुताबिक? मीटिंग द कस्टमर रिक्वायरमेंट, के कस्टमर रिक्वायरमेंट जो मीट हो। अगर आपसे देखें, अगर इसी पेपर के अंदर आप ये MCQs करके आए हैं पीछे और टोटल क्वालिटी की डेफिनेशन आपसे पूछ ली जाती है, तो क्या ये MCQs आपको हेल्प नहीं करेगा टोटल क्वालिटी की डेफिनेशन लिखने में? ऑब्वियसली करेगा। आपने MCQs बहुत ध्यान से पढ़ने हैं और बहुत अच्छे से टाइम देके एक एक मिनट अगर आप देंगे तो वो आपके जहन में रह जाएगा और आगे जब आपके आके सब्जेक्टिव क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो उसमें आप कीवर्ड देखेंगे, अगर आपको मिले तो दोबारा पीछे आएँ, अपने MCQs देखें और उससे रिलेटेड ऑप्शन देखें और उसको जहन में लाते हुए एक टॉपिक बना के वहां पे आंसर लिखते हैं। पेपर को बिल्कुल खाली छोड़ के ना आए। What does the Baldrige award criteria leadership category examine? तो इसका आंसर है C, senior leadership direction, direction and empowerment. In the context of ISO 9000 what is emphasized for quality assurance? ISO 9000 के कॉन्टेक्स्ट में क्या चीज़ को एम्फसाइज किया जाता है क्वालिटी एश्योरेंस के लिए? तो इसका आंसर है प्रोडक्ट एंड डिजाइन प्रोसेस। तो क्वेश्चन है which of the following is the purpose of the Malcolm Baldrige national quality award? के Malcolm Baldrige national quality award का क्या मकसद है? तो इसका आंसर है C, promoting high performance management practices. What does the Baldrige award customer and marketing focus category examine? Baldrige customer award और मार्केटिंग फोकस क्या एग्जामिन करता है? तो यहाँ पे आंसर है बी, डिटरमाइनिंग कस्टमर रिक्वायरमेंट। उसके बाद है what might an organisation with a high level of maturity and total quality still pursue an ISO 9000 registration. ISO 9000 के रजिस्ट्रेशन के लिए high level of maturity total quality किस चीज में चाहिए होती है? तो यहाँ पे D, to showcase adherence to international standard के इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो है उनको आपने फॉलो करना होता है और इम्प्लीमेंट करना होता है। तो गाइज ये वीडियो को आज हम खत्म करते हैं यहीं पर। लेक्चर नंबर 19 और 20 के हमने MCQs और सारी चीज़ें जो हैं और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे डिस्कस किए हैं डिटेल के अंदर। I hope so आपको समझ में आ गया होगा। आपको किन टॉपिक्स पे वीडियोस चाहिए वो कमेंट सेक्शन के अंदर लाजमी बताएं। आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हम मोटिवेट हों। आपके लिए इतनी मेहनत करके ये वीडियोस बना के ला रहे होते हैं, ये सारी चीज़ें लिख के आ रहे होते हैं, हम थोड़ा बहुत मोटिवेट हो जाएंगे तो आपके लिए इंशाल्लाह ऐसी वीडियो मज़ीद लाते रहेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।